Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. तो आज हम IPC पढ़ेंगे। IPC में शुरुआत करेंगे चैप्टर फोर जनरल एक्सेप्शन से, जो कि हमारा 76 से 106 तक है। तो आज हम जनरल एक्सेप्शन पूरे पढ़ लेंगे। इसमें हमारा पहला जनरल एक्सेप्शन है bound by law, act done by person act done by person bound or by mistake of fact believing himself bound by law. तो इसमें हमें बता रखा है कि जब कोई पर्सन बाउंड बाय लॉ होता है और वो गुड फेथ में कोई काम करता है, है ना, जब लॉ उससे कहता है कि तुम ये काम करो तो वो किसी भी चीज़ के लिए लायबल नहीं होता। इसमें बता रखा है nothing is an offence which is done by a person who by reason of mistake of fact and not by mistake of law in good faith believes him, himself to be bound by law to do it. तो इसमें बता रखा है कि जब कोई पर्सन कोई एक्ट करता है, है ना, कि वो बाय रीज़न या मिस्टेक ऑफ फैक्ट के द्वारा वो लॉ द्वारा बाधित था, तो वो, अ, क्या कहते हैं, और कोई ऑफेंस नहीं होगा। इसमें एक, अ, क्या कहते हैं मैक्सिम आता है इग्नोरेंशिया फैक्ट नॉन एग्जीक्यूसेट और ignorantia juris, ignorantia fact excusat, ignorantia, ignorantia fact excusat और इग्नोरेंशिया जूरिस नॉन एग्जीक्यूसेट। ठीक है, तो इसका मतलब है कि ignorance of fact is excusable. ठीक है, तो ignorance of fact, ignorance of fact is excusable, but ignorance of law, ignorance of law is not excusable. ठीक है, इसका मतलब ये है। इसमें हमारे एक एक इलस्ट्रेशन दे रखा है कि एक सोल्जर है, उनने मॉब के ऊपर, है ना, मॉब के ऊपर गोली चला दी अपने सुपीरियर ऑफिसर के ऑर्डर पे, तो उनने कोई ऑफेंस कमिट नहीं करा। इसमें इलस्ट्रेशन दे रखा है हमारा। इसमें एक केस आता है चरणदास नारायण सिंह वर्सेस स्टेट 1950। इसमें बता रखा है कि कुछ पर्सन जो थे वो गैम्बलिंग कर रहे थे। कुछ पर्सन, जैसे मान लीजिए ये कुछ पर्सन है, ये एक घर के अंदर गैम्बलिंग कर रहे हैं, है ना, गैम्बलिंग कर रहे हैं ये।
तो ये गैम्बलिंग कर रहे हैं यहाँ पे कुछ पर्सन और यहाँ पे पुलिस वाले आते हैं और पुलिस वाले आके यहाँ पे गोली चला देते हैं इन पर्सन के ऊपर, ठीक है। और जो इस पर्सन ने गोली चलाई थी उस पर्सन ने जब गोली चलाई तो उसने अपने सुपीरियर ऑफिसर की कमांड पे गोली चलाई थी, जो गोली चलाई उसने। तो ये इसमें कोर्ट ने ये हेल्ड करा गया कि जो उसने गोली चलाई सुपीरियर ऑफिसर की कमांड पे जो उसने गोली चलाई वो अनलॉफुल था और अनजस्टिफाइड था, क्योंकि वो कोई क्राइम तो कर नहीं रहे थे, है ना। तो कोई इतना खतरनाक क्राइम तो कर नहीं रहे थे कि उनके ऊपर गोली चलाना ज़रूरी पड़ गया था। तो जो उसने वो गोली चलाई थी वो अनलॉफुल और अनलॉफुल और क्या थी, अनजस्टिफाइड थी, ठीक है। अब इसमें एक नेक्स्ट केस आता है 76 के अंदर। 76 के अंदर अब एक नेक्स्ट केस आता है चमन लाल वर्सेस एम्परर। इसमें बताया कि जेल वार्डन था, जेल वार्डन था वो प्रिजनर को मार रहा था बहुत बुरी तरीके से, है ना। और उसके साथ जो उसके ऑफिसर थे, ऑफिशियल जो थे उसके साथ जेल वार्डन के, वो भी प्रिजनर को मार रहे थे। तो कोर्ट ने ये हेल्ड करा कि ये जो कर रहे थे ये इलीगल था और इन्होंने बाउंड बाय लॉ ये नहीं थे, ठीक है। इसमें एक गोपालिया कालिया का केस है। इसमें बताया कि जो बर्डन होता है एक्यूज के ऊपर, कि जो बर्डन होता है एक्यूज के ऊपर, ठीक है, वो एक्यूज को प्रूव करना होता है कि उसने जो काम करा है वो गुड फेथ में करा है या गलत करा है, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट आता है सेक्शन एक्ट ऑफ जजेस व्हेन एक्टिंग जुडिशियली। तो इसमें बता रखा है कि जो भी जज, जज जज के द्वारा जो भी वो कोई काम करेंगे जुडिशियली, है ना, तो वो गुड फेथ में अगर वो कोई काम करेंगे जुडिशियली तो वो कोई ऑफेंस नहीं करेंगे। 78 में हमें बताया गया act done pursuant to judgement और ऑर्डर ऑफ कोर्ट। तो इसमें जो भी पर्सन होंगे, तो इसमें जो भी पर्सन होंगे जो कि कोर्ट के ऑर्डर या जजमेंट के अंदर काम कर रहे हैं तो वो कोई भी ऑफेंस के लिए लायबल नहीं होंगे। अब आ जाते हैं सेक्शन 79 पे। इसमें हमें बता रखा है जस्टिफाइड बाय लॉ, उसमें हमें बता रखा था बाउंड बाय लॉ, इसमें बता रखा है जस्टिफाइड बाय लॉ, ठीक है। इसमें हमें बता रखा है कि जब कोई पर्सन कोई ऐसा काम करता है जो कि जस्टिफाइड है लॉ द्वारा, है ना, चाहे वो मिस्टेक के द्वारा किया गया हो या फिर फैक्ट के द्वारा किया गया हो, मगर वो गुड फेथ में होना चाहिए, तो वो जस्टिफाइड बाय लॉ होगा। इसमें हमें बता रखा है कि ए ने जेड को देखा कि ए मर्डर कर रहा है, ठीक है, तो ए ए को लगा कि वो मर्डर कर रहा है तो ए ए ने अपनी पूरी पूरी पावर का इस्तेमाल करते हुए और अपना जजमेंट का गुड फेथ का इस्तेमाल करते हुए जेड को रोका। और बाद में पता चला कि जेड तो सेल्फ डिफेंस में कर रहा था तो ए जो है ए पर्सन जो है वो जस्टिफाइड बाय लॉ था। ठीक है? क्यों क्योंकि उसने कोई गलत काम होते हुए देखा तो उसने रोका तो वो जस्टिफाइड बाय लॉ था। इसमें एक केस आता है आर वर्सेस प्रिंस इसमें आता है आर वर्सेस प्रिंस तो ये बहुत पुराना केस है। इसमें बताया कि अगर मान लीजिए आपने कोई किसी लड़की को किडनैप कर लिया, है ना, और किडनैप करने के बाद आपको आपको पता चला कि उस लड़की की तो एज अभी अट्ठारह से कम की है तो ये कोई वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट नहीं होगा और इससे आप क्या कहते हैं, बच नहीं सकते हैं, आप इसका वो नहीं ले सकते हैं, डिफेंस नहीं ले सकते हैं। और एक इसमें अब नेक्स्ट केस है R versus Tolson. R versus Tolson के केस में क्या हुआ था कि जब एक पर्सन था, एक उस पर्सन की, मान लीजिए ये एक पर्सन है, इस पर्सन की जो वाइफ है, ठीक है, वो वाइफ जो है खो गई है, वो वाइफ जो है खो गई है और सात साल से वो मिली नहीं है वो वाइफ। और ये जो ये पर्सन है फिर ये अपनी रीमैरिज कर लेता है, ये ये फिर से शादी कर लेता है किसी से। तो कोर्ट ने ये हेल्ड करा कि वो ये जो ए पर्सन है वो जस्टिफाइड बाय लॉ है कि सात साल से उसकी वाइफ नहीं मिल रही थी तो वो कोई बाई गेमिंग के लिए लायबल नहीं होगा। इसमें एक और केस है जो है भाऊ जीवाजी वर्सेस मुलजिल दयाल। इसमें है भाऊ जीवाजी वर्सेस मुलजिल दयाल। इसमें बताया गया था कि जब एक पुलिस ऑफिसर था, एक पुलिस ऑफिसर था, उसने एक पर्सन को देखा, उसने एक, मान लीजिए ये एक पर्सन को देखा, ए पर्सन को देखा कि ये पर्सन जो है कोई सामान लेके जा रहा है, ठीक है, और पुलिस ऑफिसर ने फिर ए पर्सन से क्वेश्चन करे क्वेश्चन करे कि तुम ये क्या सामान लेके जा रहे हो, अपने अपने कंधे पे रख के क्या सामान लेके जा रहे हो, और ए जो है क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाता है, ए जो है क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाता है, और पुलिस क्या कहते हैं ए को फिर अरेस्ट कर लेता है इसी बात पे। तो जो पुलिस ऑफिसर है फिर वो ए को अरेस्ट कर लेता है इसी बात पे, ठीक है। तो इसमें ये हेल्ड किया गया कि जो पुलिस ऑफिसर था वो बाउंड बाय लॉ था, जस्टिफाइड बाय लॉ था कि उसे अरेस्ट करना था उस पर्सन को, क्योंकि वो जो पर्सन था वो कोई क्रिमिनल भी हो सकता था कि वो कोई बॉम्ब वॉम्ब छुपा रहा हो, इसलिए उसे अच्छे उसे क्या कहते हैं अरेस्ट करना बाउंड बाय लॉ था, जस्टिफाइड बाय लॉ था जो पुलिस ऑफिसर था। अब एट्टी में हमें बता रखा है एक्सीडेंट।
एट्टी में हमें एक्सीडेंट बता रखा है। अब एक्सीडेंट की डेफिनेशन क्या हो सकती है कि कोई अगर आपने कोई एक्ट करा जो कि एक्सीडेंट या मिसफॉर्च्यून द्वारा हो गया और उसमें मेन जो है उसमें क्रिमिनल इंटेंशन या नॉलेज नहीं थी और जो कि लॉफुल लॉफुल एक्ट था और लॉफुल मैनर द्वारा वो किया गया था with proper care and caution, और फिर भी आप, फिर भी वो एक्सीडेंट हो गया तो इसमें क्या कहते हैं, आप इसका डिफेंस ले सकते हैं और आपके ऊपर कोई क्रिमिनल चार्ज जो लगे होंगे वो हटा दिए जाएँगे। तो इसमें एक केस है टुंडा वर्सेस are, इसमें क्या कहते हैं, दो रेसलर थे, मान लीजिए ये दो रेसलर हैं ए और बी, तो ए रेसलर ने बी रेसलर को ऐसी पटकी दी कि जो बी की गर्दन है वो टूट गई और बी वहीं मर गया। ठीक है, तो ये जो था ये एक्सीडेंट द्वारा किया, एक्सीडेंट माना गया था। ठीक है, अब 81 पे आ जाते हैं। 81 हमें बताता है act likely to cause harm done without criminal intention and to prevent other harm. इसमें हमें, इसमें हमें क्या बता रखा है, इसमें एक्ट ऑफ नेसेसिटी बता रखी है सेक्शन 81 में। इसमें बता रखा है कि जब तक कोई ऑफेंस है वो, इसमें बता रखा है कि इसमें हमें बता रखा है कि कोई ऐसी चीज़ ऑफेंस नहीं होगी कि जब वो इस नॉलेज द्वारा करी गई है और कि वो हार्म तो पहुंचाएगी मगर उसमें कोई क्रिमिनल इंटेंशन नहीं है। ठीक है, मान लीजिए जैसे कि आप, आप एक रोड पे जा रहे हैं, मान लीजिए ये रोड है, आप इस रोड पे जा रहे हैं और यहाँ पे एक, एक पर्सन यहाँ खड़ा हुआ है, एक पर्सन यहाँ खड़ा हुआ है और एक पर्सन यहाँ खड़ा हुआ है, और आप ऐसे लेके गए इस रोड पे से और आपने इसे बचाने के चक्कर में आपने ऐसे चलाई इस पर्सन से और इस पर्सन के बचाने के चक्कर में आपकी इसके टक्कर हो गई। ठीक है, तो आपका कोई क्रिमिनल इंटेंशन तो नहीं था मगर फिर भी आपका एक्सीडेंट हो गया, तो इसमें आप ऑफेंस ले सकते हैं कि मैंने इन्हें बचाने की कोशिश में इसमें टक्कर हो गई। ठीक है, इसमें अब आता है एक हमारा एक्ट ऑफ नेसेसिटी। इसमें एक्ट ऑफ नेसेसिटी में बता रखा है कि आप जैसे मान लीजिए, मान लीजिए दो पर्सन है, ये दो, ये तीन पर्सन है, ये तीन पर्सन एक शिप में फंस गए हैं। ठीक है, और ये जो है एक छोटा बच्चा है और ये दो हैं, ये एडल्ट है। तो इन्हें लगता है कि एडल्ट की जान, एडल्ट को बचा लेते हैं और इस छोटे बच्चे को मार के खा जाते हैं ताकि हम दोनों की जान बच सके। ठीक है, तो ये दो, जब ये दोनों की जान बच, इसलिए इन्हें एक्ट ऑफ नेसेसिटी लगाई है। मगर कोर्ट ने ये हेल्ड करा कि आप क्या कहते हैं एक्ट ऑफ नेसेसिटी नहीं ले सकते, ये सेल्फ प्रिजर्वेशन है।
इस बात पे। और ये हमें बताया गया था आर वर्सेस डडले स्टीफन में। और सेल्फ प्रिजर्वेशन में हमें तीन प्रिंसिपल बताए गए थे। इन तीन प्रिंसिपल में हमें पहला बताया गया था कि सेल्फ प्रिजर्वे सेल्फ प्रिजर्वेशन जो है वो एब्सोल्यूट नेसेसिटी नहीं है, ठीक है। दूसरा हमें बताया गया था कि जो भी पर्सन है वो किसी और पर्सन की लाइफ नहीं ले सकता है अपने लिए, अपनी प्रिजर्वेशन के लिए। और तीसरा हमें बताया था कि जो भी नेसेसिटी है वो जेनोसाइड को, जैसे जेनोसाइड को जस्टिफाई नहीं कर सकती। इसमें एक हमारा मैक्सिम भी है, क्विड नेसेसिटी नॉन हैबिट लीगम, ठीक है। इसका मतलब है ऐसे necessity does not does not abide by law, ठीक है। अब आ जाते हैं आगे, हमारा सेक्शन जो है 82, इसमें 82 में हमें डोली इनकेपैक्स के बारे में बता रखा है। तो इसमें बता रखा है कि जो भी एक्ट जो भी एक्ट किसी बच्चे द्वारा किया जाएगा और वो जो बच्चा है वो सेवन ईयर्स से सेवन ईयर्स का है या सेवन ईयर्स से कम का है तो वो तो वो ऑफेंस नहीं होगा और ये कंक्लूसिव प्रूफ होगा। इसे डोली इन केपैक्स कहते हैं। सेक्शन 83 को 83 में हमें बता रखा है डोली केपैक्स। तो डोली केपैक्स में हमें क्या बता रखा है कि जब कोई बच्चा है वो सात से बारह साल के बीच का है मगर इमेच्योर अंडरस्टैंडिंग का है, कि वो है तो सात से बारह साल के बीच का मगर उसके उसके पास अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि वो जज कर सके नेचर और कॉन्सिक्वेंस को कि वो क्या कंडक्ट क्या क्या वो आ, क्या वो कर रहा है, उसके पास सफिशिएंट मैच्योरिटी नहीं है, तो उसके द्वारा जो काम किए, जो भी एक्ट किया जाएगा, जो भी ऑफेंस किया जाएगा वो माफ़ कर दिया जाएगा। अब आ जाते हैं बहुत इम्पोर्टेंट सेक्शन पे, सेक्शन 84 अनसाउंड माइंड। तो इसमें बता रखा है कि अनसाउंड माइंड, अगर कोई पर्सन है जो अनसाउंड माइंड का है है ना, और उसे क्या कहते हैं ये नहीं पता कि वो क्या नेचर कर रहा है, उसे नेचर नहीं पता अपने एक्ट का, तो वो इसका जनरल एक्सेप्शन का डिफेंस ले सकता है। अब इसमें केस था मैकनॉटन केस, इसमें मैकनॉटन केस था। मैकनॉटन केस में हमें बताया था कि लीगल इंसैनिटी और मेडिकल इंसैनिटी में क्या क्या डिफरेंस होता है। तो इसमें बताया गया था, पहला पॉइंट था कि अगर क्या कहते हैं सफिशिएंट ग्राउंड है किसी पर्सन के पास कि वो इंसेन है, है ना, और तो वो अपनी मेडिकल इंसैनिटी प्रूव कर सकता है, मगर मगर उसने अगर अपनी लीगल इंसैनिटी प्रूव नहीं करी तो वो पर्सन जो है सेन माना जाएगा।
ठीक है, इसमें हमें ये बताया बताया गया था और इसमें एक और पॉइंट बताया गया था कि अगर जो पर्सन है उसने सेक्शन 84 के जो 84 के जो एलिमेंट हैं, है ना, कि उसे अपना नेचर नहीं पता चल रहा और वो अनसाउंड है उस टाइम पे, अगर उसने वो प्रूव नहीं करा तो वो सेन माना जाएगा। ठीक है, इसमें एक पॉइंट है कि मेडिकली जो कोई पर्सन है वो सेन या इनसेन माना जा सकता है, मगर लीगली उसे इनसेन माना जाएगा अगर उसने अगर उसने क्या कहते हैं 84 के जो एलिमेंट है वो प्रूव कर दिए। अब सेक्शन 85 पे आते हैं। इसमें हमें बता रखा है इंटॉक्स इंटॉक्सिकेशन अगेंस्ट his will. तो अगर आप किसी पर्सन, अगर कोई पर्सन पर्सन को अगेंस्ट his will intoxication कराया जाता है तो उसके पास ये डिफेंस होता है। इसे हम कहते हैं इनवॉलेंट्री इंटॉक्सिकेशन। इसमें जो पर्सन है उसे अपने नेचर ऑफ एक्ट नहीं पता रहता है ना, नेचर ऑफ एक्ट नहीं पता रहता है कि वो क्या, कि वो क्या गलत कर रहा है या सही कर रहा है। और जो इंटॉक्सिकेटेड इंटॉक्सिकेशन है वो उसे उसकी नॉलेज के बगैर या फिर उसके विल के ज़बरदस्ती उसे कराया गया हो। इसके जो एलिमेंट हैं वो ये हैं, बस इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। और 86 में हमें वॉलेंट्री वॉलेंट्री इंटॉक्सिकेशन बता रखा है। सेक्शन 86 में हमें वॉलेंट्री टॉक्सिकेशन बता रखा है कि जब कोई पर्सन अपनी अपनी मर्जी से कोई वॉलेंट्री इंटॉक्सिकेशन कर लेता है, है ना, तो वो आ, कोई वो पर्सन अगर तो अगर कोई पर्सन वो अपनी मर्जी से इंटॉक्सिकेशन कर लेता है और अगर वो फिर इंटॉक्सिकेशन करने के बाद कोई एक्ट करता है तो वो एक्ट ऐसा माना जाएगा कि उसने वो कि उसने वो वो जो एक्ट किया है वो अपनी मर्जी से किया है, कि वो इंटॉक्सिकेटेड जब नहीं था उस तरीके से उसने किया है। इसमें एक केस है Basudev versus state, Basudev Basudev versus state. ठीक है, इसमें हमें बता रखा है कि एक जो पर्सन है वो वेडिंग में जाता है। इसमें जो पर्सन है ये एक पर्सन है, ये एक वेडिंग में जाता है और वेडिंग में जाने के बाद यहाँ पे सीट बिछी रहती है ना वेडिंग में बहुत सारी, तो ये कहता है कि तुम इस वाली सीट से हटकर ये वाली सीट पे बैठ जाओ। तो ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है वो उसकी बात मानता नहीं है और ये तुरंत बंदूक निकालता है और उसे गोली मार देता है। और गोली मारने के बाद कहता है कि मैं तो उस टाइम पे क्या दारू पिया हुआ था, मेरे को पता नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ उस टाइम पे, मेरे को नेचर नहीं पता था अपने एक्ट का। तो इसमें ये बताया गया कि आपने जो है वॉलेंट्री इंटॉक्सिकेशन करा था, अपनी मर्जी से इंटॉक्सिकेशन करा था, तो आप जो है लाइबल होंगे एक्ट के लिए। अब आ जाते हैं सेक्शन नंबर 87 पे।
सेक्शन 87 हमें बताता है act not intended to cause death done by consent के एक्ट जो है वो डेथ तो कॉज नहीं कर रहा है, मगर ग्रीवियस, मगर वो डेथ या ग्रीवियस हर्ट नहीं कर रहा है और वो कंसेंट द्वारा किया गया है। तो इसमें एक मैक्सिम है volenti non fit injuria, volenti non fit injuria. इसका मतलब है कि जिसने भी कंसेंट अपनी दी है, he who consent, he who consent suffer no injury, suffer no injury. तो इसमें बता रखा है कि जब किसी पर्सन ने अपनी कंसेंट दे दी है तो उसकी अगर आपने डेथ भी कर दी ना और आप, आपने कोई उसे हर्ट भी पहुंचा दिया तो आप उसके लिए लायबल नहीं होंगे। जैसे कि मान लीजिए, मान लीजिए ये आप एक रेस ट्रैक पे गए, ये एक रेस ट्रैक है, ठीक है, यहाँ पे का, यहाँ पे इस रेस ट्रैक पे गए और यहाँ पे पब्लिक, यहाँ पे क्या कहते हैं, स्टैंड बना रखा है बैठने के लिए और यहाँ पे गाड़ियाँ चल रही हैं और एकदम से कार आती है और कार उड़ के यहाँ पे जो पब्लिक बैठी है यहाँ पे पब्लिक पे क्रैश हो जाती है और वहाँ पे कुछ लोग मर जाते हैं। तो जो क्या कहते हैं वो पर्सन जो है उन पर सब पर्सन ने कंसेंट दी थी कि वो देख रहे हैं उस कार शो को, कुछ भी हो सकता है, कार वहाँ रेस हो रही है इतनी हाई स्पीड में तो एक्सीडेंट तो हो ही सकता है, है ना। तो उन्होंने कंसेंट दी थी तो वो जो कार शो वाले हैं वो लायबल नहीं होंगे। इसे हम एक एग्जांपल से और समझ सकते हैं। मान लीजिए ये स्टेडियम है, मान लीजिए ये क्रिकेट का स्टेडियम है यहाँ पे, और यहाँ पे बहुत सारे पर्सन बैठे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे पर्सन बैठे हुए हैं और यहाँ पे जो प्लेयर है उसने सिक्स मारा और सिक्स मारने के बाद बॉल किसी पर्सन पे लग गई और वो पर्सन मर गया। तो उस पर्सन को पता था कि यहाँ पे तो भाई लेदर की बॉल से खेलते हैं, हैवी बॉल होती है वो, और वो अगर किसी के लग जाए तो मर भी सकता है कोई पर्सन, तो उन्होंने कंसेंट दी थी। तो इसलिए जो क्रिकेट प्लेयर है, जिस प्लेयर ने सिक्स मारा वो लाइबल नहीं होगा, ठीक है। इसे कहते हैं volenti non fit injuria, he who consent suffer no injury. अब आ जाते हैं सेक्शन 88 पे। इसमें बता रखा है कि अगर मान लीजिए कोई स-, कोई पर्सन है, उसने, अ, कोई, अ, अ, के उसने कोई ऐसी, अ, चीज़ करी, उसकी गुड फेथ में करी है ना, और उसकी कंसेंट लेके करी, और उसके बाद भी अगर गलती हो जाती है, है ना, उसके बाद भी अगर उससे वो चीज़ नहीं हो पाती है तो वो लायबल नहीं होगा। सेक्शन 88 में बता रखा है कि कोई एक्ट जो है वो डेथ कॉज करने के लिए नहीं था, मगर वो गुड फेथ में करा गया था पर्सन की बेनिफिट में। इसमें है कि एक अगर सर्जन है, उसे पता है कि एक पर्टिकुलर ऑप्शन ऑपरेशन जो है वो जेड की डेथ कॉज कर देगा, मगर जेड को जो है ना वो बहुत पेनफुल कंप्लेंट है बहुत सालों से, और ए जो सर्जन है उसकी कोई इंटेंशन नहीं है जेड की डेथ करने के लिए, और वो गुड फेथ में ऑपरेशन करता है, है ना, बेनिफिट ऑफ जेड, और वो ऑपरेशन जेड के ऊपर करता है जेड की कंसेंट लेके। तो इसमें पहला है कि गुड फेथ में करा, बेनिफिट में करा जेड के, और कंसेंट लेके करा जेड की। और अगर क्या कहते हैं इस बीच ऑपरेशन द्वारा जेड मर जाता है, है ना, जेड की डेथ हो जाती है ऑपरेशन के बीच में, तो ए का को ए जो है कोई ऑफेंस के लिए लायबल नहीं होगा। अब आ जाते हैं, इसमें एक केस है आर पी ढांडा वर्सेस भूरेलाल। इसमें जो था कि डॉक्टर को ऑपरेशन करना था कैटरेक्ट का पर्सन का, और उसने ऑपरेशन करा और उसमें क्या कहते हैं पर्सन ब्लाइंड हो गया ऑपरेशन करने के बाद, तो इसमें जो है डॉक्टर को लायबल नहीं रखा गया था। इसमें 89 में हमें बता रखा है कि act done in good faith for benefit of child और insane person by consent of guardian, के कोई जो पर्सन है वो चाइल्ड है या इंसेन है, ठीक है, तो वो अपनी कंसेंट नहीं दे पाएगा, तो उसकी उसकी कंसेंट जो है गार्डियन द्वारा ली जाएगी और उसके लिए फिर गुड गुड फेथ में और उसकी बेनिफिट के लिए काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जो इसमें क्या कहते हैं कंसेंट होगी वो एक्सप्रेस और इम्प्लाइड हो सकती है, और कोई ग्रीवियस डिसीज़ को सही करने के लिए ले सकते हैं, है ना। और अगर क्या कहते हैं अगर गलती से डेथ हो जाती है इस बीच तो वो जो पर्सन है वो लायबल नहीं होंगे। अब सेक्शन 90 में आ जाता है कंसेंट होती क्या है, ठीक है। तो इसमें हमें नेगेटिव मीनिंग दे रखा है कंसेंट का, कि कंसेंट जो है इसमें अगर कोई पर्सन दे रहा है फियर के इंजरी, फियर के लिए उसमें कि उसके अंदर आपने फियर बिठा दिया इंजरी का, तो वो मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट के ऊपर अगर कोई दे रहा है, या फिर इंटॉक्सिकेटेड है और unable to understand understand the consequence of the nature है एक्ट का, और उस पर्सन या फिर वो पर्सन अनसाउंड है, या फिर वो पर्सन 12 साल से कम का है।
ठीक है, तो इसमें या तो वो पर्सन अनसाउंड है या फिर वो पर्सन जो है बारह साल से कम का है, तो वो कंसेंट नहीं मानी जाएगी। ठीक है, अब आ जाते हैं सेक्शन 92 पे। 91 में तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात देने रखी, आ जाते हैं 92 पे। 92 में बता रखा है कि किसी पर्सन की गुड फेथ में उसकी बेनिफिट के लिए एक्ट किया गया मगर उसकी कंसेंट नहीं ली गई। अब इसमें कंसेंट कब ने, इसमें कंसेंट क्यों नहीं ली, ली गई? क्योंकि जिस पर्सन जिस पर्सन के लिए जो एक्ट किया गया है वो पर, जो पर्सन है वो इम्पॉसिबल है उस पर्सन के लिए कंसेंट देना, है ना। Impossible for that person to signify consent, कि वो पर्सन उस स्थिति में नहीं है कि वो कंसेंट दे पाए। ठीक है, तो उस पर्सन की कंसेंट के बिना ही आप, अ, क्या कहते हैं, जो गुड फेथ में उसके बेनिफिट के लिए काम कर सकते हैं। ठीक है, और इसमें क्या कहते हैं, ये इंटेंशनली कॉजिंग डेथ के ऊपर लागू नहीं होता है। सेकंड, इसमें हमें बता रखा है कि अगर आप डेथ करना चाहते हैं, लाइकली टू कॉज डेथ, तो भी ये लागू नहीं होता है। थर्ड, इसमें बता रखा है कि अगर वॉलेंट्री हर्ट करना चाह रहे हैं उसे तो भी ये लागू नहीं होगा उस, उसके ऊपर, है ना। अगर आप उसके ऊपर वॉलेंट्री हर्ट करना चाह रहे हैं तो ये लागू नहीं होगा, और अगर आप किसी ऑफेंस का अबेटमेंट कर रहे हैं तो भी ये लागू नहीं होगा सेक्शन इसके ऊपर। और इसमें एक्सप्लेनेशन में हमें बता रखा है कि इसके हमें एक्सप्लेनेशन में हमें बता रखा है कि अगर कोई पेक्यूनरी बेनिफिट दिया जा रहा है, मतलब छोटा मोटा कोई बेनिफिट दिया जा रहा है बड़ा बेनिफिट के बदले में, ठीक है, तो वो इस सेक्शन के मीनिंग में नहीं आएगा। 93 में हमें बता रखा है communication made in good, good faith, कि इसमें अगर आपने कोई कम्युनिकेशन करी है गुड फेथ में, है ना, तो वो, तो उस, उस पर्सन के लिए, उस पर्सन के बेनिफिट के लिए, और उस पर्सन से, उस पर्सन को जब वो इन्फॉर्मेशन मिली तो वो उसकी डेथ हो गई या कुछ हो गया उसको, तो आप उसके लिए लायबल नहीं होंगे। इसमें बता रखा है कि एक सर्जन है, उसने गुड फेथ में अपने पेशेंट को बताया कि अब वो ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह सकता है, और पेशेंट जो है इस, इसके, इसको सुन के मर गया, है ना, इसको शॉक लगा और वो मर गया, तो ये जो पर्सन है उसने कोई ऑफेंस नहीं किया था। 94 में हमें बता रखा है फियर ऑफ इंस्टेंट डेथ। इसमें बता रखा है कि जब किसी पर्सन को, किसी पर्सन को थ्रेट द्वारा कंपेल किया जाए कि ये इस काम को कर, तो वो उसके लिए लायबल नहीं होगा। और इसमें दो दे रखे हैं कि या तो वो मर्डर और ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी अगर उस, उसको कोई और कोई भी एक्ट करवाया गया है, है ना, कोई भी एक्ट करवाया गया, उसे कंपेल करके, उसे ज़बरदस्ती करके कोई एक्ट करवाया गया और उस, उसको धमकी दी गई कि अगर नहीं करेगा तो तेरी तुरंत तुरंत तुझे इंस्टेंट डेथ की धम, धमकी दी गई कि तुझे तुरंत ही मार देंगे अगर तूने ये काम नहीं करा, तो वो लायबल नहीं होगा। इसमें एक मैक्सिम है, एक्टस ने इनवाइटो फैक्टस एस्ट मेंस एक्टस के इसमें बताया गया है कि done by me against my will is not my act, कि मेरे द्वारा जो भी एक्ट किया जाएगा और मेरी मर्जी के द्वारा अगर वो एक्ट किया जा रहा है और मेरे ही द्वारा किया जा रहा है वो एक्ट, और वो मगर उसमें मेरी मर्जी नहीं है, तो वो मेरा एक्ट नहीं माना जाएगा, मेरे द्वारा वो एक्ट नहीं किया हुआ माना जाएगा। इसमें हमें पहले एक्सप्लेनेशन में बता रखी है कि अगर किसी पर्सन ने किसी गैंग, किसी डकैतों का गैंग ज्वाइन कर लिया है ना, और उसे पता है कि वहाँ पे डकैत तो इतने खतरनाक होते हैं, खूंखार होते हैं कि मारते हैं पीटते हैं, तो वो बाद में ये डिफेंस नहीं ले सकता कि उसे क्या कहते हैं ज़बरदस्ती डकैतों के गैंग में शामिल करके और क्राइम करवाया गया। अब इसमें एक्सप्लेनेशन टू में हमें बता रखा है कि अगर किसी पर्सन को डकैतों ने उठा के ले गए, है ना, और उठा के ले गए और उससे कहते हैं कि अगर तू ये क्या कहते हैं अगर इस घर का ताला नहीं तोड़ेगा तो हम तुझे तुरंत मार देंगे, और उस पर्सन को मजबूरी में क्या कहते हैं अपनी जान बचाने के लिए घर का ताला तोड़ना पड़ा, तो उस पर्सन, उस पर्सन ने कोई क्राइम कमिट नहीं किया गया है। उस पर्सन से माना जाएगा कि उसने पर्सन, उस पर्सन ने अपनी विल के अगेंस्ट में फियर ऑफ इंस्टेंट डेथ में ये काम किया है, तो वो लायबल नहीं होगा। ठीक है, सेक्शन 95 में आ जाए तो सेक्शन 95 में हमें बता रखा है एक्ट कॉजिंग स्लाइट हार्म, कि वो जो एक्ट होगा, कोई भी एक्ट होगा जो कि बहुत स्लाइट हार्म, जो कि हार्म है जो कि बहुत कम है, है ना, और आप उस हार्म की ऑर्डिनरी सेंस में कोई कंप्लेन नहीं करेंगे, तो वो कोई, कोई भी, क्या कहते हैं, तो वो कोई क्राइम नहीं माना जाएगा। इसमें कहते हैं ट्रिफल से कहते हैं कि कोई जो हार्म है वो बहुत इतना कम है कि वो, कि वो क्या कहते हैं उसमें नहीं आएगा क्राइम के। अब मान लीजिए मैंने आपको पेन दिया अपना और आपने पेन वो मुझे वापस नहीं करा, तो ये कोई हार्म है जो कि बहुत स्लाइट हार्म है। हाँ, अगर वो उस पेन के अंदर डायमंड लगे होते और तब वो आप वो पेन मुझे वापस नहीं करते, तो आपके ऊपर वो फिर चोरी या मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉपर्टी लगाया जाता। ठीक है, इसमें है de minimis non curat lex, law does not take account of trifles, और हार्म जो है हमारे IPC में डिफाइन नहीं कर रखा है। अब हम आ गए हैं राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस में।
राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस हमें बता रखा है कि अगर आपने किसी ऑफेंस के बदले में प्राइवेट डिफेंस करा तो आप उस तो आप किसी भी ऑफेंस के लिए लायबल नहीं होंगे। 97 में हमें बता रखा है right of private defence body and property, तो आप बॉडी एंड प्रॉपर्टी के खिलाफ प्राइवेट डिफेंस यूज़ कर सकते हैं, अपनी ओन बॉडी के लिए, ऑफ बॉडी के लिए यूज़ कर सकते हैं, और अपनी प्रॉपर्टी मूवेबल इमूवेबल वो कोई सी भी हो सकती है। और अगर आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी में कोई पर्सन क्रिमिनल ट्रेसपास कर रहा है, थेफ्ट या रॉबरी कर रहा है, तो इसके लिए भी आप अपना private defence, right of private defence use कर सकते हैं। 98 में हमें बता रखा है कि अगर कोई पर्सन है जो कि अनसाउंड माइंड का है या फिर कुछ और तरीके का है तो आप उसके खिलाफ भी अपना प्राइवेट डिफेंस यूज़ कर सकते हैं। इसमें बता रखा है कि अगर कोई पर्सन जो है वो मैच्योरिटी नहीं है उसके पास, अनसाउंड माइंड का, इंटॉक्सिकेशन है और तो आप उसके खिलाफ अपना प्राइवेट डिफेंस यूज़ कर सकते हैं। इसमें लॉ क्या कहते हैं, कोई डिस्टिंक्शन नहीं करता है। सेक्शन 99 में हमें बता रखा है कि प्राइवेट डिफेंस के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा रखी है हमें कुछ, कि आप इन इन टाइम पे प्राइवेट डिफेंस यूज़ नहीं कर सकते, कि अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है उसे रिपोर्ट करने का तो आप प्राइवेट डिफेंस यूज़ नहीं कर सकते। अगर वो अननेसेसरी है, है ना, कि वो नेसेसरी नहीं है, जो आपने हार्म कॉज करा वो नेसेसरी नहीं था, तो आप उसे क्या कहते हैं, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का आपके ऊपर, आपके पास डिफेंस नहीं होगा। और अगर क्या कहते हैं रीजनेबल एप्रीहेंशन जो है वो ख़त्म हो गया है तो आप right of private defence use नहीं कर सकते। इसमें हमें बता रखा है कि इसमें हमें एक और बात बता रखी है कि पब्लिक सर्वेंट के ऊपर भी, पब्लिक सर्वेंट के पास भी प्राइवेट डिफेंस का होता है डायरेक्शन। अगर पब्लिक सर्वेंट के खिलाफ भी आप प्राइवेट डिफेंस यूज़ कर सकते हैं। इसमें बता रखा है कि आप उसकी डेथ या ग्रीवियस हर्ट नहीं कर सकते पब्लिक सर्वेंट की, और पब्लिक सर्वेंट अगर गुड फेथ में कोई काम कर रहा है, के गुड गुड फेथ में काम कर रहा है, तो public servant right of private defence ले सकता है। और अगर जस्टिफाइड बाय लॉ है तो भी public servant right of private defence ले सकता है। और पर्सन जो है, तो पर्सन जो जैसे मान लीजिए पब्लिक सर्वेंट जिसके खिलाफ राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस ले रहा है, तो जो पर्सन है वो पब्लिक सर्वेंट से डिमांड कर सकता है कि आप किस अथॉरिटी के अंडर मेरे ये काम कर रहे हैं। अब इसमें सेक्शन नंबर हंड्रेड में बता रखा है कि प्राइवेट डिफेंस डेथ तक कब एक्सटेंड होता है।
तो प्राइवेट डिफेंस कब एक्सटेंड कब होगा कि अगर आपको डेथ का एप्रीहेंशन है तो आप डेथ कर सकते हैं, है ना? कि आप जब जब आपको लगे कि ये तो मुझे जान से मार देगा तो आप उसे जान से मार सकते हैं। अगर आपको ग्रीवियस हर्ट का है तो भी आप उसे जान से मार सकते हैं, आपकी, आप उसे डेथ कॉज कर सकते हैं। अगर कोई रेप कमिट कर रहा है तो आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस में। और अगर कोई ग्रेटिफाइंग कर रहा है अननेचुरल लस्ट पे, अननेचुरल लस्ट है उसको, तो आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। रॉन्गफुली कन्फाइन कर रहा है किसी पर्सन को तो आप उसकी डेथ कॉज डेथ कर सकते हैं। और अगर कोई एसिड फेंक रहा है तो आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। अब आ जाते हैं सेक्शन नंबर 102 पे। किडनैपिंग या एबडक्टिंग कर रहा है तो भी आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। इसमें हमें बता रखे हैं बहुत सारे, सेवन बता रखे हैं। तो अब हम आ गए हैं सेक्शन नंबर 102 पे के राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस कब शुरू होता है और कब तक रहता है। तो right of right of private defence जब तक डेंजर बना रहता है, जब तक डेंजर की शुरुआत होती है तब से वो चालू हो जाता है, और जब तक डेंजर बना रहता है, जब तक डेंजर कंटिन्यू रहता है तब तक प्राइवेट डिफेंस कंटिन्यू रहता है। 103 में अभी हमने क्या कहते हैं ह्यूमन बॉडी के, के लिए पढ़ा था, हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टी के लिए, क्या प्रॉपर्टी के खिलाफ राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस कब कब ले सकते हैं। तो राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस आप रॉबरी के टाइम पे ले सकते हैं, house breaking by night, mischief by fire के लिए आप राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस ले सकते हैं और उसमें डेथ कॉज कर सकते हैं पर्सन की। अगर आप आपके घर में कोई रॉबरी करने आ गया है या आपका घर के अंदर कोई रात को तोड़ के घुसता है, है ना, और अगर कोई आग लगाने की कोशिश करता है आपके घर में, है ना, और थेफ्ट करता है, मिसचीफ करता है, हाउस ट्रेसपास करता है, और हाउस ट्रेसपास करने के बाद आपकी डेथ या ग्रीवियस हर्ट पहुंचाने की आपको कोशिश कर रहा है, तो आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं। और इसमें एक चीज़ नोटिस करने की है कि इसमें रॉबरी तो डाल रखा मगर डकैती नहीं डाल रखा, ठीक है। इसमें हमें 105 में बता रखा है कि प्रॉपर्टी के खिलाफ कब चालू होता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस, जब एप्रीहेंशन चालू हो जाता है, है ना, जब एप्रीहेंशन चालू हो जाता है थेफ्ट, रॉबरी, क्रिमिनल ट्रेसपास या हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट का एप्रीहेंशन चालू हो जाता है, और जब तक ये एप्रीहेंशन रहता है तब तक इसमें बता रखा है कि राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस रहता है। 105 में, 105 में हमें पहला बता रखा है कि थेफ्ट के खिलाफ कब, क्या कहते हैं, थेफ्ट के खिलाफ कब हमारा राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस चालू होगा, जब ऑफेंडर क्या कहते हैं, जब तक कि ऑफेंडर जो है वहाँ से भाग नहीं गया है या फिर आपने पब्लिक अथॉरिटी को बुला नहीं लिया है या फिर जब तक प्रॉपर्टी रिकवर नहीं हो गई है, तब तक आपके पास राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस रहता है प्रॉपर्टी के ख़िलाफ़। अगर रॉबरी हो रही है तो रॉबरी में क्या है कि जब तक ऑफेंडर वहाँ पे है तब तक आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं, और अगर इंस्टेंट हर्ट का वो धमकी दे रहा है तो भी आप उसकी डेथ कॉज कर सकते हैं प्रॉपर्टी के ख़िलाफ़। और अगर क्रिमिनल ट्रेसपास और मिसचीफ कर रहा है तो जब तक वो रहता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस, जब तक जो पर्सन है वो क्रिमिनल ट्रेसपास या मिसचीफ वाली प्रॉपर्टी पे है। और हाउस ब्रेकिंग एट नाइट अगर करी जा रही है किसी पर्सन द्वारा, तो जब तक ट्रेसपास शुरू हुआ और जब तक ट्रेसपास कंटिन्यू है तब तक आप अपना right of private defence use कर सकते हैं। 106 में हमें बता रखा है, 106 में हमें बता रखा है कि deadly assault when there is risk of harm to innocent person. इसमें बता रखा है कि अगर मान लीजिए कोई एक, एक इसमें इलस्ट्रेशन के द्वारा हम इसे समझ सकते हैं कि एक पर्सन है, उसने मॉब के ऊपर, मॉब के ऊपर गोली चला दी, ठीक है, उनने मॉब के ऊपर गोली चला दी, क्यों कि उसे बहुत सारे लोग मारने आ रहे थे, कि उसे बहुत सारे लोग मारने आ रहे थे, तो उसने गोली चला दी उनके ऊपर और उसके बीच में एक यंग इनोसेंट बच्चा जो था वो मर गया। तो ए ने कोई, आ, कोई क्या कहते हैं ऑफेंस नहीं किया है। तो ये हमारे जनरल एक्सेप्शन अब ख़त्म हो गए हैं। नेक्स्ट हम अबेटमेंट नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो से पढ़ेंगे। अब तो अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.